दिल्ली की अलग अलग सीमाओं पर kisan andolan को इकहत्तर दिन पूरे हो चुके हैं। इस बीच सरकार ने कार्रवाई करते हुए बिजली, पानी, Internet की सुविधा से किसानों को वंचित कर दिया है। गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में Sanyukt Kisan Morcha ने सरकार से Internet सेवा बहाल करने की मांग की। किसान नेताओं ने कहा कि असहमति की आवाज को दबाने की सरकारी कोशिशें लगातार जारी है। किसान नेताओं का कहना है कि धरना स्थल पर बैठे किसानों के साथ साथ media और स्थानीय लोगों को भी परेशानी हो रही है। खासकर छात्रों को ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उनकी परीक्षाएँ नजदीक हैं। Sanyukt Kisan Morcha ने अपने बयान में कहा, एक ओर सरकार डिजिटल इंडिया जैसी योजनाओं का प्रचार कर रही है, लेकिन दूसरी ओर देश के ही लोगों का Internet बंद कर रही है। आंदोलन को लगातार देश और दुनिया से समर्थन मिल रहा है। यह शर्मनाक है कि सरकार इसे अंदरूनी मामला बताकर आंदोलन को दबाना चाहती है। निंदनीय है कि जो लोग किसानों के साथ एकजुटता दिखा रहे हैं, उन्हें सोशल media पर ट्रोल किया जा रहा है। Sanyukt Kisan Morcha ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि अब तक की जानकारी के मुताबिक 125 किसानों पर एफआईआर दर्ज है और 21 किसान लापता हैं। Sanyukt Kisan Morcha ने एक बार फिर दोहराया है कि ये आंदोलन पूरी तौर से किसानों का आंदोलन है और किसानों पर लगाए जा रहे आरोप बेबुनियाद हैं। इस आंदोलन को शुरू से ही राजनीति से दूर रखा गया है और आगे भी ऐसा ही रहेगा। किसी भी राजनीतिक दल के नेता को Sanyukt Kisan Morcha का मंच नहीं दिया जाएगा। राजनीतिक दलों के नेताओं का स्वागत है, लेकिन किसी के साथ भी Sanyukt Kisan Morcha का मंच साझा नहीं किया जाएगा। गौरतलब है कि गुरुवार को कई राजनीतिक दलों के सांसद ghazipur बॉर्डर पहुँचे थे, जिसके बाद Sanyukt Kisan Morcha ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बातें कही हैं। अलग अलग राजनीतिक दलों के नेता लगातार singhu, ghazipur और tikri बॉर्डर का दौरा कर रहे हैं। राजनीतिक दल kisan andolan को खुला समर्थन पेश कर रहे हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने खुले तौर पर कहा है कि वो किसानों के साथ हैं, किसानों को कोई तोड़ नहीं सकता। गुरुवार को ghazipur बॉर्डर गए राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि मंडल को पुलिस ने अंदर एंट्री नहीं दी थी। इन नेताओं ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को चिट्ठी भी लिखी और कहा कि सीमाओं पर किसानों की स्थिति जेल के कैदियों के जैसी है। विपक्षी पार्टियों के प्रतिनिधि मंडल में Congress, Akali Dal, DMK, TMC, National Conference, RSP और आईयूएमएल शामिल थी। दिल्ली पुलिस ने भी kisan andolan को मिल रहे समर्थन को लेकर कुछ खुलासे किए हैं। दिल्ली पुलिस ने बयान जारी कर कहा, सोशल media की निगरानी के दौरान एक टूलकिट नाम की दस्तावेज पुलिस की नजर में आई है। ये दस्तावेज किसी विशेष सोशल media प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपलोड किया गया था। इस दस्तावेज को लेकर शुरुआती जाँच में पता चला है कि ये टूल किट नाम की दस्तावेज प्रो खालिस्तानी संस्था पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन द्वारा बनाया गया था। दिल्ली पुलिस ने आरोप लगाया है कि टूलकिट बनाने की मंशा विभिन्न सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक समूहों के बीच असहमति पैदा करने और सरकार के खिलाफ असहमति पैदा करने की कोशिश है। इसको बनाने वालों का उद्देश्य भारत के खिलाफ सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक युद्ध शुरू करना है। Bureau report, GoNews.